दोस्तों, यदि आप KUSUM NET CLASSES का पेड कोर्सेज ज्वाइन करके आप अपने UGC NET की तैयारी मुकम्मल करना चाहते हैं DECEMBER 2023 को लेकर, तो KUSUM NET CLASSES ने एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है। आप गूगल प्ले स्टोर पे जाएंगे तो आपको KUSUM NET CLASSES के नाम से एप्लीकेशन मिलेगा। आप उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके उस कोर्स को बाई कर सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। यदि परचेज करने में किसी तरीके की समस्या आती है तब आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं KUSUM NET CLASSES at the rate Gmail dot com पर या फिर eight double two seven zero six five three zero five number पे। नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। और जो लोग अच्छे नहीं हैं वह सबसे पहले अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें, उसके बाद पढ़ाई का ख्याल रखें। तो साथियों, लास्ट के लेक्चर में हम लोगों ने बात किया था 1857 के रिवॉल्ट के बारे में, जिसमें हमने आपको बताया था कि 1857 के रिवॉल्ट को हम लोग दो हिस्सों में बांटकर पढ़ेंगे। तो लास्ट का लेक्चर 1857 के रिवॉल्ट का पहला हिस्सा था, जिसमें हम लोगों ने बात किया था 1857 के विद्रोह की शुरुआत कब हुई थी, कहाँ से हुई थी और कैसे हुई थी और किसने किया था, इसके बारे में बात किए थे। इसके अलावा हम लोगों ने यह भी बात किया था कि 1857 के रिवॉल्ट के पीछे जो भी जिम्मेवार कारक रहे हैं, चाहे वो सोशल काउज हो या इकोनॉमिकल काउज हो या पॉलिटिकल काउज हो या एडमिनिस्ट्रेटिव काउज हो या फिर रिलीजियस काउज हो, इन तमाम सारे कारणों के बारे में हम लोगों ने लास्ट के लेक्चर में कवर किया था। उसी कड़ी में आज का लेक्चर हमारा दूसरा लेक्चर है, जिसमें हम लोग मूल तौर पे बात करेंगे 1857 के विद्रोह से जुड़े हुए अन्य पहलुओं के बारे में, जैसे कि 1857 के विद्रोह के दौरान कौन-कौन से जगह महत्वपूर्ण केंद्र के तौर पे उभरे और किन-किन नेताओं ने वहां से उस रिवॉल्ट का नेतृत्व किया। उसके अलावा 1857 के रिवॉल्ट से जुड़े हुए अंग्रेजी ऑफिसर्स के बारे में, जो भी अंग्रेज अधिकारी थे उनके बारे में हम लोग बात करेंगे। और तीसरे नंबर पे 1857 के रिवॉल्ट का क्या परिणाम रहा या फिर उसका क्या प्रभाव रहा, ओवरऑल इम्पैक्ट, उसके बारे में बात करेंगे। और चौथे नंबर पे 1857 के रिवॉल्ट के असफलता के पीछे क्या-क्या कारण रहे, यह भी बात करेंगे हम लोग आज के लेक्चर में। और लास्ट में हम लोग बात करेंगे 1857 के रिवॉल्ट को लेकर क्या-क्या ओपिनियन रहे हैं अलग-अलग इतिहासकारों के, उसके बारे में बात करेंगे। और साथ ही साथ इस विद्रोह से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण किताबों के बारे में बात करेंगे, जहां से आपसे UGC NET के एग्जाम में जो है सवाल पूछे जाते हैं और यह हिस्टोरियोग्राफी का हिस्सा हो जाता है।
तो मेरे ख्याल से हम लोग को आज का लेक्चर स्टार्ट करना चाहिए। यदि आपने पहला लेक्चर नहीं देखा है तब आप प्लेलिस्ट में जाकर सबसे पहले आप पहले लेक्चर को देखिए, पहले हिस्से को देखिए, उसके बाद दूसरे हिस्से को देखिए, तब आपको ज़्यादातर चीज़ें समझ में आएंगी। तो हमेशा की तरह आप कलम और कॉपी लेकर हमारे साथ बैठ जाएं और लिखते चलें, एक एक फैक्ट को, एक एक कॉन्सेप्ट को समझते चलें, ताकि आपको एक लंबे समय तक चीज़ें याद रहें। और लंबे समय तक तो नहीं, लेकिन कम से कम चलो एग्ज़ाम तक तो याद रहना ही चाहिए, तभी फिर उसका फ़ायदा हो पाएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग शुरू करेंगे इम्पॉर्टेंट सेंटर्स से कि आखिर कौन-कौन से जो है इम्पोर्टेंट सेंटर्स रहे अठारह सौ सत्तावन के रिवॉल्ट के दौरान। तो हेडिंग दे दीजिए, important centres during the revolt of 1857। आप लिखते चलेंगे हमारे साथ। देखिए, कल जब हम लोग पढ़ रहे थे, यानी कि लास्ट के लेक्चर में एक दो फैक्ट छूट गया था, उसको आप लिख लीजिएगा। अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट मंगल पांडे ने शुरू किया, यह आप सभी को पता होगा। और उनके साथ-साथ उनके मित्र थे ईश्वरी पांडे। तो जब अठारह सौ सत्तावन के रिवॉल्ट शुरू का मतलब जो शुरुआत हुआ मंगल पांडे के द्वारा, तो ऑब्वियस सी बात है मंगल पांडे को ही फांसी दी गई थी, यही हम लोग लास्ट के लेक्चर में पढ़े थे। लेकिन मंगल पांडे के साथ-साथ एक ईश्वरी पांडे नामक व्यक्ति थे, उनको भी फांसी दी गई थी। और एक बंदूक के बारे में भी लिख लीजिएगा, क्योंकि हम लोगों ने यह लिखा था कि नया जो एनफील्ड राइफल आया उसी के विरोध में जो है यहाँ पर प्रोटेस्ट किया गया और अठारह सौ सत्तावन के रिवॉल्ट की शुरुआत हुई, क्योंकि उसमें गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग किया गया था, यही पढ़ा था हमने। लेकिन एनफील्ड राइफल के पहले जो ब्राउन बेस नामक राइफल चल रहा था, यह आप लिख लीजिएगा, उसी के जगह पे जो है दूसरे वाले राइफल को शिफ्ट किया गया था। और हरियाणा के अंबाला में और पंजाब के सियालकोट में जो है कारतूस, सॉरी कारतूस का रहा मैं क्या, एनफील्ड राइफल को चलाने की ट्रेनिंग दी जाती थी। जो भी ब्रिटिशर्स सेना थी उनको वहीं पर ट्रेनिंग दिया जाता था। इससे रिलेटेड सवाल भी पूछे गए हैं, तो एक दो फैक्ट जो छूट गया था आप उसको लिख लीजिए। अब देखिए, यदि हम लोग इंपॉर्टेंट सेंटर्स की बात करेंगे तो सबसे पहले आपको याद होगा कि यार इसकी शुरुआत तो कहीं ना कहीं मेरठ से हुई ही।
M double E R U T. Meerut से शुरुआत हुई और मेरठ से यह काफिला जो है 10 मई अठारह को यह दिल्ली पहुंचता है और फिर दिल्ली जो है अठारह के रिवॉल्ट का एक इम्पॉर्टेंट सेंटर बनकर उभरता है सबसे पहले। ठीक, बैरकपुर छावनी से शुरुआत किया था मंगल पांडे ने, साथ में ईश्वरी पांडे को फांसी दी गई। देखिए एक एक चीज़ को आप याद करते चलेंगे, एक बार में याद नहीं हो, दो बार पढ़िए, तीन बार पढ़िए, तीन बार वीडियो को देख लीजिए, तब आपको मेरे ख्याल से याद हो जाएंगी चीज़ें, सुनकर ज़्यादा याद होता है। तो 10 मई अठारह का दिन आपको याद रखना है, कल हमने डेट भी लिखवाया था। तो जब यह काफिला दिल्ली पहुंचा तो दिल्ली में शासन कर रहे थे बहादुर शाह जफर सेकंड, यह आप सभी को मालूम होगा। तो बहादुर शाह जफर सेकंड जो है यह एक वृद्ध व्यक्ति है, साथ ही साथ कमज़ोर भी है और इसके समय जो है मुग़लों की जो एरिया था मुग़लों का, वह आलम से लेकर पालम तक सिमट कर रह गया था। तो मुग़ल इतने मजबूत भी नहीं थे और ये तो खुद वृद्ध थे तो यह खुद नेतृत्व नहीं कर सकते थे, लेकिन इन्होंने हामी जरूर भर दी। तो जो भी सेना थी जिन्होंने विद्रोह किया अठारह के रिवॉल्ट का, उन्होंने इन्हें शहंशाह ए हिंदुस्तान घोषित किया। लेकिन दिल्ली से नेतृत्व किया उस व्यक्ति का नाम था वख्त खां। वख्त खां ने दिल्ली से अठारह के विद्रोह में जो भी बागी सेना शामिल थी उनका नेतृत्व किन्होंने किया? वख्त खां ने। तो इसमें लिखिएगा, एक दो पॉइंट लिखते चलेंगे। दिल्ली से अठारह के विद्रोह का नेतृत्व वख्त खां नामक सेनापति ने किया। आगे चलकर विलियम हडसन के द्वारा, आगे चलकर विलियम हडसन के द्वारा बहादुर शाह जफर सेकंड को गिरफ्तार किया गया और साथ ही साथ उनके सन दो बेटे मिर्जा मुगल और मिर्जा और मिर्जा खाजिर सुल्तान और उनके पोते मिर्जा अबू बकर को गिरफ्तार करके उन्हें एक दरवाजे से लटकाकर गोली मार दी गई। किसने मारा? ह्यूडसन ने, हडसन ने। इसीलिए उस दरवाजे का नाम जो है खूनी दरवाजा पड़ा। क्या पड़ा? उसीलिए उस दरवाजे को हम लोग खूनी दरवाजा के नाम से जानते हैं, द ब्लडी गेट। यह दिल्ली गेट के, यदि आप दिल्ली जाएंगे तब आप देख सकते हैं दिल्ली गेट के नियर स्थित है। नियर वही निकट, आप हिंदी में लिखो या अंग्रेजी में लिखो।
तो यह दिल्ली से यदि आपसे पूछा जाएगा दो तीन फैक्ट तो आप यह याद रखिएगा, दिल्ली, बख्त खां, बहादुर शाह जफर सेकेंड, खूनी दरवाजा, नियर दिल्ली गेट और उनके एक बे, दो बेटे के बारे में और एक ग्रैंडसन के बारे में, इतना आपको जरूर याद रखना है। दूसरे नंबर पर लिखिएगा झांसी। झांसी में लिखिएगा, एक दो लाइन लिखते चलेंगे। Jhansi was a Maratha ruled princely state in Bundelkhand. Jhansi पहले वहां पे मराठों का शासन स्थापित था। आगे लिखिएगा, when the Raja of Jhansi died without a biological male heir in 1853, it was annexed to the British Raj by the Governor General of India under the doctrine of lapse. 1853 में झांसी के राजा, उनका कोई बेटा नहीं था, तो वह दुनिया से जब चले गए तो आपको पता होगा कि लॉर्ड डलहौजी ने डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स लाया था, हड़प की नीति, उसके तहत जो है उसको कब्जा कर लिया। तो उनकी जो विधवा रानी थी, जिनको आप रानी लक्ष्मीबाई के नाम से जानते हैं, उन्होंने इसके खिलाफ प्रोटेस्ट करना शुरू किया। इन मार्च अठारह सौ अट्ठावन the Central India Field Force led by Sir Hugh Rose, लिखिएगा। अब इसमें ध्यान रखिएगा कि हडसन जो है वह दिल्ली से रिलेटेड है, यानी दिल्ली में विद्रोह हुआ तो वहां पर वह जुड़ा हुआ था। अब ह्यूज रोज आया तो यह झांसी झांसी से जुड़ा हुआ है, इसकी लड़ाई रानी लक्ष्मीबाई के साथ होगी। ठीक, तो लिखिएगा सर ह्यूज रोज के साथ इनकी लड़ाई हुई और उसके बाद उसको कब्जा कर लिया गया। एक जून अठारह सौ अट्ठावन को रानी लक्ष्मीबाई और मराठों की जो बागी सेना थी, जिसमें राव साहब हैं और तात्या टोपे हैं, इनको अंग्रेजी सेना के द्वारा कैप्चर्ड कर लिया गया ग्वालियर में। कहाँ से किया गया? सिंधिया रूलर्स के यहाँ से। सिंधिया कौन है? सिंधिया ग्वालियर के जो देसी रियासत वाले राजा हैं, तो उन्होंने समर्थन किया था अंग्रेजों का, इसीलिए वहां से यह पकड़ी गई। तीसरे नंबर पे लिखिएगा कानपुर। कानपुर में अठारह सौ सत्तावन के रिवॉल्ट का नेतृत्व नाना साहब ने किया। उन्होंने अपने आप को जो है पेशवा डिक्लेयर कर दिया था और कहा था कि बहादुर शाह जफर सेकंड का गवर्नर हैं, वहाँ का रिप्रेजेंटेटिव। तात्या टोपे जो है उन्होंने यहाँ पर आ, मूल तौर पे यहाँ से लड़ाई झगड़ा का जो काम है, मतलब नेतृत्व का, विद्रोह का काम तात्या टोपे ने ही किया। और जनरल विंडहम, जनरल विंडहम यहाँ से जुड़े हुए हैं कानपुर से।
ठीक है, चलिए कानपुर के बाद लिखिएगा लखनऊ। ज़्यादा आपको देखिए, ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना, आपको मेंस में आंसर लिखना है तो फिर उसमें एक्सप्लेन करके समझा जा सकता है, मतलब उसका क्या क्यों कर रहे थे ये वो, उसको यहाँ पर आपको जानने की ज़रूरत नहीं है। जो भी कारण थे वो हम लोग शुरू में पढ़ चुके हैं। तो लखनऊ लिखिएगा। लखनऊ में इस विद्रोह का नेतृत्व हजरत महल ने किया। लखनऊ में इस विद्रोह का नेतृत्व बेगम हजरत महल ने किया। बेगम हजरत महल के पुत्र बिरजिस कादिर को, बेगम हजरत महल के पुत्र बिरजिस कादिर को लखनऊ का नवाब घोषित कर दिया गया और साथ ही साथ एक पैरेलल गवर्नमेंट की स्थापना की गई, समानांतर सरकार की स्थापना की गई। इसमें हिंदू और मुसलमान दोनों ने पार्टिसिपेट किया था, मतलब हिंदुओं और मुसलमानों दोनों की भागीदारी थी। और यहाँ पर जो अंग्रेजी, अंग्रेज रेसिडेंट हैं, रेजिडेंट हैं, उनका नाम है हेनरी लॉरेंस। हेनरी लॉरेंस से इनकी लड़ाई होती है और फिर यह लड़ाई काफ़ी दिनों तक चलती है, लेकिन जो लखनऊ के विद्रोही हैं वह हेनरी लॉरेंस की हत्या कर देते हैं। तो जैसे ही इनकी हत्या होती है तो उसके बाद दूसरे अंग्रेज अधिकारी को बुलाया जाता है, जेम्स आउट्रम को और हेनरी हैवलॉक को, और वह फिर इसे जीतने का प्रयास करते हैं, लेकिन यह भी सफल नहीं हो पाते हैं। तो फिर तीसरा अटेम्प्ट चला जाता है। तीसरे अटेम्प्ट में जो है कॉलिन कैंपबेल को बुलाया जाता है, कॉलिन कैंपबेल को, और वह गोरखा रेजिमेंट की सहायता लेकर, वह गोरखा रेजिमेंट की सहायता लेकर मार्च अठारह में लखनऊ पर पूरी तरीके से कब्जा कर लेता है। तो तीन अटेम्प्ट यहाँ पर हुआ, पहले अटेम्प्ट में यहाँ पे कब्जा नहीं हुआ, ध्यान रखिएगा। लखनऊ के बाद लिखिएगा बरेली। बरेली, बरेली में लिखिएगा जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है बस वही लिखना है, ज़्यादा नहीं। बरेली में रोहिलखंड के पूर्व शासक के उत्तराधिकारी खान बहादुर, खान बहादुर ने अपने आप को बरेली का सम्राट घोषित कर दिया।
इन्होंने क्यों किया था? क्योंकि कंपनी ने जो इनको पेंशन दिया था वह पेंशन से इनको पेट नहीं भर रहा था, बोले और पेंशन चाहिए, तो इस वजह से विद्रोह में इन्होंने उतरा। ठीक है, चालीस हजार सैनिकों की सहायता से खान बहादुर ने बरेली में अठारह के रिवॉल्ट का नेतृत्व किया और यहाँ पर एक लंबे समय तक लड़ाई चलती रही, क्योंकि चालीस हजार सेना थी तो आसानी से तुरंत से दबना नहीं था, तो एक लंबे समय तक यहाँ पर लड़ाई चलती रही। बरेली के बाद आप लिखिएगा बिहार, बिहार, बिहार नहीं, बिहार। बिहार में आपको पता होगा बिहार में कौन सा जगह, बिहार में यदि मूल तौर पे अठारह के रिवॉल्ट की बात करें तो पटना में भी हुआ, छिटपुट इलाके में, लेकिन जो आपसे सवाल पूछे जाएंगे वह है आरा। बिहार का एक जिला है आरा, जहां पर एक जगह है जगदीशपुर। फिलहाल अभी जिला है आरा। अब अभी आपसे पूछा जाए कि वर्तमान में जगदीशपुर किस जिले में पड़ता है बिहार के, तो आरा जिले में। तो जगदीशपुर में 80 वर्ष का एक वृद्ध व्यक्ति जमींदार, जिनका नाम है कुंवर सिंह, और इनके भाई भी थे अमर सिंह, इन्होंने भी लड़ाई लड़ी थी। उसके अलावा भी इनके खानदान के और भी लोग थे, लेकिन मूल तौर पे आपको कुंवर सिंह को याद रखना है। कुंवर सिंह ने बिहार के आरा जिले के जगदीशपुर नामक जगह से अठारह के रिवॉल्ट का नेतृत्व किया। समझ में आई बात? चलिए इसमें आ, लिख लीजिएगा अमर सिंह ने और उनका जो कमांडर इन चीफ है कृष्णा सिंह, इन्होंने जो है कुंवर सिंह का खूब साथ दिया था इस लड़ाई में। चलिए, और फाइनली जो है कुंवर सिंह जो है मारे जाते हैं। आप मतलब कुंवर सिंह के बारे में कहा जाता है कि गंगा नदी पार कर रहे थे तो उनके एक हाथ में गोली लग गई थी, तो उस हाथ को काट कर उन्होंने गंगा माँ को दे दिया था, इलाज नहीं करा सकते थे। अब पता नहीं क्यों दिया था, इसके पीछे कारण नहीं है, लेकिन आ, उस घटना से उनकी बहादुरी को जोड़ा जाता है। और यह बात भी सही है क्योंकि सत्तर अस्सी साल की अवस्था में आप लड़ने के लिए यदि आप नेतृत्व संभालते हैं तो उसके पीछे तो आपकी बहादुरी है ही। उसके बाद लिखिएगा 27 अप्रैल अठारह को जो है वह दुनिया से चले गए। अगले नंबर पर लिखिएगा फैजाबाद। फैजाबाद से अहमदुल्लाह शाह, अहमदुल्लाह शाह एक मौलवी हैं फैजाबाद के, इन्होंने जो है यहाँ से नेतृत्व किया था और आगे चल करके यह लखनऊ आ जाते हैं, तो लखनऊ के साथ फिर मिलकर यह अपनी लड़ाई को कंटिन्यू करते हैं। इसके अलावा और हम लोग सेंटर्स की बात करें तो झांसी की रानी का ये सारी चीज़ें तो हो गई, ठीक है, ठीक है, ओके। एक्स्ट्रा यदि हम लोग बात करें, देखो ये सारे जो सेंटर्स थे वह इंपॉर्टेंट सेंटर्स थे जिसके बारे में अभी हम लोग बात कर रहे थे। लेकिन इसके अलावा भी कुछ सेंटर रहे हैं जो आपको बहुत कम किताबों में देखने को मिलेगा। आप लिखिएगा पंजाब। पंजाब में भी अठारह के रिवॉल्ट का प्रभाव रहा और वहाँ पंजाब पे आपको मालूम होना चाहिए कि पंजाब जो स्टेट है उसकी राजधानी लाहौर थी, तो लाहौर से ही उसका नेतृत्व होगा। तो पंजाब में भी इसका प्रभाव रहा और वहाँ पर लाहौर से इसका नेतृत्व किया गया। ठीक है, तो लिखिएगा पंजाब में लाहौर को केंद्र बनाया गया। उसके अलावा गुजरात, गुजरात के भी जागीरदार, तालुकदार और ठाकुरों ने जो है इसका समर्थन किया इस रिवोल्ट का और इसमें लड़ाई लड़ी वो उन्होंने भी अपनी, अपना कंट्रीब्यूशन दिया। उसके अलावा इंदौर, इंदौर में लिखिएगा colonel Henry Marion Durand, Henry Marion Durand, Henry Marion Durand, यही ड्यूरंड रेखा वाला। अठारह में इंदौर में इन्होंने जो है विद्रोह को दबाया। और यदि यहाँ तक हो गया तो मेरे ख्याल से हम लोग इम्पोर्टेंट सेंटर्स के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। अब देखिए इसी से रिलेटेड आपसे सवाल पूछा जाएगा और कुछ कुछ जगह है जहाँ से और भी लोग रहे जिनका नाम आपसे डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा, इसलिए आप केवल नाम लिख लीजिए, उसमें और ज़्यादा नहीं लिखना है। बैरकपुर आपने दिल्ली, लखनऊ, कानपुर ये सारा लिख लिया। झांसी, आरा, इलाहाबाद और बनारस से मौलवी लियाकत अली, इलाहाबाद और बनारस से जो है मौलवी लियाकत अली। फैजाबाद आपने लिख लिया। फर्रुखाबाद से लिखिएगा तुफजल हसन खान, फैजाबाद से लिख, फर्रुखाबाद से लिखिएगा तुफजल हसन खान। बिजनौर से मोहम्मद खान, मुरादाबाद से अब्दुल अली खान, बरेली से आपने लिखा है खान बहादुर खान और मंदसौर से फिरोज शाह। ग्वालियर या कानपुर से तात्या टोपे आपको लिखना है और असम से मणिरमा दत्ता, यह पूछा गया है सवाल, इंपॉर्टेंट है। नॉर्थ ईस्ट का जिक्र कम मिलता है इसलिए आप इसको ध्यान रखिएगा। असम से मणिरमा दत्ता। उसके बाद लिखिएगा उड़ीसा से सुरेंद्र शाही और उज्जवल शाही, सुरेंद्र शाही और उज्जवल शाही। कुल्लू से लिखिएगा, कुल्लू हिमाचल प्रदेश का इलाका है, वहाँ से राजा प्रताप सिंह। राजस्थान से जयदयाल सिंह और हरदयाल सिंह और गोरखपुर से गजाधर सिंह, गोरखपुर से गजाधर सिंह और मथुरा से देवी सिंह और कदम सिंह, मथुरा से देवी सिंह और कदम सिंह। ठीक है, तो यह इंपॉर्टेंट सेंटर्स के बारे में अभी हम लोग बात कर रहे थे। अब हम लोग बात कर लेते हैं ब्रिटिश ऑफिशियल्स के बारे में, जो अधिकारी थे, वो जो एसोसिएटेड थे इस रिवॉल्ट से, उनके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। इसमें हरियाणा आपने लिखा है, हरियाणा भी एक लिख लीजिए, हरियाणा से लिख लीजिएगा राव तुलाराम, हरियाणा से। हरियाणा से राव तुलाराम। संभलपुर से सुरेंद्र साई अभी आपने लिखा था। सुल्तानपुर से शहीद हसन, उसके अलावा रायपुर से नारायण सिंह, रायपुर से नारायण सिंह। मंदसौर आपने लिखा है। सागर से लिखिएगा, सागर मध्य प्रदेश का जगह है जहाँ पर मध्य प्रदेश का एकमात्र सेंट्रल यूनिवर्सिटी अभी है, आपको मालूम होना चाहिए, डॉक्टर हरि सिंह गौड़ यूनिवर्सिटी। तो सागर में लिखिएगा शेख रामाजान। और मेरठ और मथुरा तो आपने लिखा ही है। चलिए, अंग्रेजी अधिकारी, अंग्रेज अधिकारी जो जुड़े हुए थे उनके बारे में आप लोग लिख लीजिए। कुछ कुछ तो अभी आपने एक्सपेंशन में देखा होगा, लिखे होंगे आप लोग, लेकिन कुछ और लिख लीजिए। निकोलसन दिल्ली से जुड़े हुए थे, आपको बताया ही था। निकोलसन ने दिल्ली को अब 20 सितंबर अठारह को वापस कब्जा कर लेता है, रिकैप्चर्ड। तो निकोलसन लिखिएगा। हडसन बहादुर शाह को मारा। ह्यूज व्हीलर नाना साहब के इसने खिलाफ लड़ाई लड़ी, ह्यूज व्हीलर, नाना साहब कौन? कानपुर, लिखिएगा। क्या ह्यूज का स्पेलिंग? ह्यूज व्हीलर।
तो इन्होंने नाना साहब के खिलाफ लड़ाई लड़ी, तो नाना साहब कानपुर वाला ही एरिया होगा, क्यों? नाना साहब और तात्या टोपे। नील, जनरल नील, इन्होंने बनारस और इलाहाबाद, जनरल नील, general Neill Allahabad plus Banaras, आगे यह कानपुर भी जाते हैं। नील के बाद कैंपबेल, कैंपबेल का कानपुर में भी, क्योंकि कैंपबेल को फिर कानपुर, लास्ट में कानपुर बुलाया जाता है। कानपुर को तीन बार वहाँ पे लड़ाई लड़ी जाती है ना, लखनऊ वाला, लखनऊ में सॉरी। तो कॉलिन कैंपबेल को जो है आ, पहले तो दिसंबर 6 दिसंबर अठारह को बुलाया जाता है कानपुर को रिकवरी करने के लिए, और फिर लखनऊ के लिए बुलाया जाता है 21 मार्च अठारह को, और 5 मई को बरेली को फिर से रिकैप्चर करने के लिए। तो कैंपबेल को तीन बार काम मिला, पहली बार कानपुर के लिए, फिर लखनऊ के लिए, फिर बरेली के लिए। हेनरी लिखिएगा, हेनरी जो है वह चीफ कमिश्नर था अवध का, है ना। चलिए, तो हेनरी भी जुड़ा हुआ है। मेजर जनरल हैवलॉक, हैवलॉक जो है वह लखनऊ में मरता अठारह में, तो लखनऊ में ही समझो इसकी लड़ाई होगी। Havelock, general Havelock, H A B E, B मतलब भी, बी फॉर वैन, गाड़ी वाला, Havelock, H A V E L O C K. और विलियम टेलर एंड आई, यह आरा में है, टेलर एंड आई आरा में। स्पेलिंग लिख लीजिए, T A Y L O R and I, I मतलब आँख, अठारह सौ अंठावन, आरा, जगदीशपुर, बिहार वाला। उसके बाद ह्यूज, ह्यूज रोज झांसी ऊपर में लिखा हमने, और कर्नल ऑनसेल बनारस के लिए स्पेशली, कर्नल ऑनसेल यह बनारस स्पेशलिस्ट है। ठीक है, यहां तक आपको समझ में आई बात। चलिए इसको मिटाते हैं और हम लोग आज के लेक्चर के तीसरे टॉपिक में चलते हैं। दो हमने बात किया इंपॉर्टेंट सेंटर्स और इससे जुड़े हुए अंग्रेजी अधिकारी के बारे में। ये बार बार अंग्रेजी अधिकारी क्यों निकलता है यार, अंग्रेज अधिकारी आप लिखना, जो भी हो बस आ, समझना चाहिए यार, आप यदि समझ रहे हो तो फिर काफ़ी है।
इसमें हम लोग क्या बात कर लें, इसमें हम लोग बात कर लेते हैं तीसरे नंबर पे कुछ ऑथर्स और बुक्स के बारे में जो 1857 के रिवॉल्ट से जुड़ा हुआ है, क्योंकि यह एक ज़रूरी एस्पेक्ट है और इससे बहुत ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं। यदि 1800 नेट के एग्ज़ाम की यदि बात करूं तब तो ज़्यादा पूछा जाता है इसमें, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो उसको लिख लेते हैं और उसके बाद इसके असफलता और इसका जो ओवरऑल इम्पैक्ट रहा है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो चलिए यार, लगभग 8-10 किताबें हैं तो मैं थोड़ा सा देखना ही होगा, हमें भी याद तो नहीं ही हो पाता है, तो याद नहीं करना है, बस एक बार वीडियो देखिएगा तब आपको अपने आप याद हो जाएगा। पहला नंबर पे लिखिएगा डॉक्टर एस एन सेन। यह जो बुक का नाम मैं लिखवा रहा हूं यह आपको हिस्टोरियोग्राफी वाले चैप्टर में भी काम आएगा। आप सिर्फ यह ना सोचिए कि 1857 के रिवॉल्ट में यह काम आने वाला है, आपको वहां पर भी काम आएगा। 1857, 1857 किताब का नाम है, 1857। इस किताब का जो फॉरवर्ड है, प्रस्तावना जो है, वह मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने लिखा। ये आप खुद लिख लीजिए। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कौन है? भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री। दूसरे नंबर पे लिखिएगा जॉन काय, इसमें लिखिएगा history of the sepoy war in India, history of the sepoy war in India. अब देखो एक चीज आपको समझ में आ रही बात, यह जो अंग्रेज अधिकारी है जिसने किताब लिखा है, अंग्रेजी राइटर ने, वैसे सेपॉय रिवॉल्ट कह रहा है, सेपॉय वॉर कर रहा है, यानी कि यह सैनिकों की केवल लड़ाई है। तो जितने भी कॉलोनियल हिस्टोरियंस रहेंगे या फिर जो अंग्रेजी, अंग्रेज ऑफिसर्स रहेंगे, यदि वो 1857 के रिवॉल्ट के बारे में यदि वो अपना ओपिनियन देंगे तो वो क्या बोलेंगे कि यह प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था, या फिर यह बोलेंगे कि यह केवल और केवल एक सैन्य विद्रोह था। तो ध्यान रखिएगा, वो लोग केवल क्या बोलेंगे कि यह एकमात्र सैन्य विद्रोह था। आप किताब का नाम लिखते चलिए। तीसरे नंबर पे लिखिए S B Chaudhuri, civil rebellion in the Indian mutinies, Civil rebellion in the Indian mutinies अठारह से उनसठ। चौथे नंबर पर लिखिएगा BC Majumdar, the Sepoy mutiny and the revolt of 1857। पांचवा एटी एम्ब्री, अठारह सौ सत्तावन इन इंडिया। छठा Eric Stokes, the peasant and the Raj. सातवां लिखिएगा एचपी चट्टोपाध्याय, किताब क्या लिखा इन्होंने? द सेपॉय म्यूटिनी। इन्होंने भी सैन्य विद्रोह कहा इसे, द सेपॉय म्यूटिनी 1857। यदि यहाँ लिख लिया आपने तो आगे लिखिएगा आठवें नंबर पे पीसी जोशी, इन्होंने लिखा रिवेलियन 1857। नौवें नंबर पे लिखिएगा जी एफ वार्न्स, इन्होंने लिखा है द इंडियन म्यूटिनी अठारह सौ सत्तावन से अंठावन। दसवें नंबर पे जहां से सवाल हमेशा पूछा गया है, स्टार मार्क लिख लीजिएगा, यह पूछा ही गया, B D Savarkar, the Indian war of independence. इन्हीं का ओपिनियन है कि यह एक प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था, इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस अठारह सौ सत्तावन। दस आपने लिख लिया।
ग्यारहवें नंबर पे लिखिए, लिखते चलें, किताब का नाम छोड़िएगा नहीं आप लोग। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप इसको नहीं छोड़िएगा, आपको आगे भी काम आएगा। आप पीएचडी में जब आप एडमिशन ले लोगे तब भी आपको काम आएगा। आगे लिखिए, Ashok Mehta 1857 the great revolt. Ashok Mehta the great revolt 1857। और बारहवें नंबर पे लिखिए G B Malleson the Indian mutiny of 1857। G B Malleson the Indian mutiny of 1857। थोड़ा बोरिंग लग रहा होगा यार कि क्योंकि किताब का नाम तो इतना सारा हिस्टोग्राफी में ही हम लोग पढ़ते हैं, लेकिन प्रत्येक चैप्टर जब आप पढ़ते हो ना, चाहे मॉडर्न पढ़ो, एंशिएंट पढ़ो, कोई भी मतलब, अ, हिस्ट्री के किसी भी हिस्से का कोई भी चैप्टर आप पढ़ते हैं तो उस चैप्टर से जुड़े हुए कम से कम 10 किताब को ध्यान में ज़रूर रखिए। तो इससे सवाल यदि आपसे पूछा जाए तो इसमें बहुत सारी चीज़ें निहित है। यदि आप एक अच्छे स्टूडेंट हैं तब आप खुद से समझ सकते हैं। यदि बी डी सावरकर का ओपिनियन, यदि यह सवाल आपसे पूछा जाए कि निम्नलिखित में से किस इतिहासकार का मानना यह था कि अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट एक सैन्य विद्रोह नहीं होकर भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था, तो आप नहीं बता देंगे बी डी सावरकर, किताब का नाम ही इन्होंने ऐसा लिखा है, और बाकी का भी आप देखकर बता सकते हैं। समझ में आई बात? तो यदि आपको इतनी सी बात समझ में आ रही है तब मेरे ख्याल से, अ, इससे रिलेटेड यदि सवाल आएगा तब आप आराम से सॉल्व कर सकते हो यार, फिर मुश्किल नहीं है, कुछ भी मुश्किल नहीं है, आप आराम से बस पढ़ते चलो। यदि इतना हो गया तो हमने तीन हिस्से को लगभग कवर कर लिया है। चौथे हिस्से पे अब हम लोग बात करेंगे। तो चौथा क्या कारण हो सकता है, सॉरी चौथा टॉपिक हम लोग का क्या है, लिख लिया आप लोग। एक व्यक्ति है जिसका नाम है जॉन लॉरेंस, स्टेटमेंट लिख लीजिएगा। इसमें स्टेटमेंट को हम लोग पढ़ लेते हैं, किताब पढ़े तो अब स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं साथ में, तो ज़्यादा बेहतर होगा, आपको समझ में आएगा। जॉन, जॉन लॉरेंस, उनका मानना था, उन्होंने कहा it was nothing more than a sepoy mutiny. John Lawrence ने कहा कि यह केवल और केवल एक सैन्य विद्रोह था। तो उन्हीं के अपोज में, उन्हीं के अगेंस्ट में जो है बी डी सावरकर ने कहा it was the first Indian war of independence. समझ में आई बात? चलिए अब कुछ कुछ स्टेटमेंट लिखते चलेंगे तो शायद ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए। लिखिएगा, हेडिंग दे दीजिए, opinions about the nature of 1857 revolt. पहले नंबर पे, पहला और दूसरा तो लिखवा दिया हमने, जॉन लॉरेंस और बी डी सावरकर का। तीसरे नंबर पे बिपिन चंद्रा। बिपिन चंद्रा का मानना यह था, the entire movement lacked a unified and forward looking programme to be implemented after the capture of power. मतलब कह रहा है कि यह जो मूवमेंट हुआ मूल तौर पे, यह तब स्टार्ट हुआ जब कैप्चर ऑफ पावर स्टार्ट किया अंग्रेजों ने। आप देखिएगा कि देसी रियासत पे धीरे धीरे करके जब हड़प नीति के माध्यम से उसने कई सारे देसी रियासत को हड़प लिया, तब जाकर के कई सारे जमींदार इसमें पार्टिसिपेट किए। अब इतना आपने तो अठारह के रिवॉल्ट के बारे में ज़रूर पढ़ लिया है कि आप अपना ओपिनियन भी दे सकते हैं। क्या आप इसमें किसी आम आदमी को, किसी मजदूर को, महिला को या फिर देश की सभी जनता को क्या आप इसमें शामिल होते हुए देख रहे हैं? मूल तौर पे जो है, यदि मुझसे पूछा जाए तो मूल तौर पे इसमें जमींदार ही इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, जमींदारों ने ही, क्योंकि उनकी जागीरदारी को छीना गया। लेकिन सोशियो रिलीजियस काउज जो था वह हिंदू मुस्लिम को यूनाइट करने के लिए पर्याप्त कारण था। तो उससे यह एक फ़ायदा यह हुआ कि राष्ट्रीयता का भावना भी हम लोगों में क्रिएट हुआ। लेकिन फिर इसके दूसरे पहलू को आप देखिए कि यदि हम लोग राष्ट्रीयता की भावना की बात कर रहे हैं तो क्या केवल नॉर्थ इंडियन लोग ही इंडियन हैं? आप देखिए कि आ, कल हमने मैप के माध्यम से आपको दिखाया था कि नीचे के इलाके में यहाँ पर सतारा, यहाँ पर बैरकपुर और यहाँ पर पूना का जो इलाका है नीचे में यही हुआ है, साउथ मतलब नीचे की ओर चले तो। लेकिन साउथ इंडियन स्टेट्स में कहीं से भी इसका रिवॉल्ट नहीं किया गया और नहीं नेतृत्व किया गया। अभी अभी आपने पढ़ा भी। तो यदि यह कहते हैं कि भारतीयों में राष्ट्रवाद की भावना को प्रमोट करने में काम किया, तो उस राष्ट्रवाद में भारत के सभी राज्य के सभी लोग शामिल नहीं हैं। मोस्टली जो हैं, अधिकतर जो हैं वह नॉर्थ इंडियन स्टेट्स हैं। यह तो हमने देखा अभी, यह फैक्ट है। तो पूरे तरीके से भारतीय कहना कितना सही है, यह सब आप लोग खुद चूंकि एमए के स्टूडेंट्स हैं तो आप लोग खुद ज़्यादा समझ सकते हो। खैर ओपिनियन लिखो। S N Sen, Surendranath Sen, S N Sen वही है ना? हाँ ठीक है, एस एन सेन लिखिए। What began as a fight for religion ended as a war of independence. इन्होंने कहा कि इस लड़ाई की शुरुआत जो है रिलीजन को बेस बना करके की तो गई, लेकिन यह एक इंडिपेंडेंस मूवमेंट का रूप ले लिया। यार बताओ, इंडिपेंडेंस मूवमेंट मतलब किसी ने कहा कि अंग्रेजों भारत छोड़ो या अंग्रेजों से मुझे आज़ादी चाहिए, यदि ऐसा होता तो आप देखिए सिंधिया ने ही जो है अंग्रेजों का साथ दिया और इसी की वजह से झांसी की रानी पकड़ी भी गई। तो देसी रियासत जो है वो पूरी तरीके से अंग्रेजों के खिलाफ कहाँ है? और यदि हम लोग यह कहें कि जमींदार पूरे के पूरे खिलाफ थे तो यह भी गलत है, क्योंकि यदि सभी जमींदार खिलाफ थे तो फिर सिंधिया ने क्यों समर्थन किया? तभी तो झांसी की रानी पकड़ी गई वहाँ से और ह्यूज रोज और उनके बीच में लड़ाई हुई। तो यह आपको समझने की ज़रूरत है। आगे ओपिनियन में एक लिख लीजिएगा, बेंजामिन डिजराइली, इससे पूछा गया है, बेंजामिन डिजराइली लिखेगा is it a military mutiny और is it a national revolt. उसने सवाल खड़ा किया कि क्या यह एक सैन्य विद्रोह था या एक राष्ट्रीय विद्रोह था, आप बताइए। आउट्रम और टेलर ने कहा, आउट्रम और टेलर अंग्रेजी अधिकारी हैं, फिर अंग्रेजी अधिकारी आ गया। चलो यार आप लोग समझ लेना, जब जब मैं अंग्रेजी अधिकारी बोलूं तो आप समझ लो मैं ऑफिसर्स, ब्रिटिश ऑफिसर्स के बारे में बात कर रहा हूं। क्या नाम बताया? आउट्रम एंड टेलर। इसने कहा कि 1857 का रिवोल्ट जो था वह कोई विद्रोह और कोई स्वतंत्रता संग्राम नहीं था भाई, ये सब फालतू की बात है। इसने कहा कि दरअसल वह एक हिंदू मुस्लिम कॉन्स्पिरेसी था। ठीक, बेंजामिन डिजराइली समझ लिया आपने। आरसी मजूमदार का लिख लीजिए। आरसी मजूमदार का स्टेटमेंट तो आप सुनोगे और गुस्सा हो जाओगे, जो राष्ट्रवादी लोग हैं अपने आप को जो समझते हैं, उन्होंने कहा यार देखो 1857 का रिवोल्ट जो है यह पहली बार फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस तो है ही नहीं, फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस नहीं है। इसके बारे में इन्होंने और कहा कि first national war of independence, हाँ first national war of independence यही कहा था ना वी डी सावरकर ने कि यह है, तो इन्होंने कहा कि नहीं यह first national war of independence नहीं है। दूसरी बात कि यह नेशनल भी नहीं है, और तीसरी बात इन्होंने कहा कि यह फर्स्ट भी नहीं है। अब यह, यही बात जो अभी हम लोग बात कर रहे थे कि क्या नेशनल था या नहीं था, यदि नेशनल था तो फिर आप कैसे इसको समझते हैं। तो सेम आरसी मजूमदार ने यही बात कही 1857 को रिवॉल्ट को लेकर कि 1857 का जो रिवॉल्ट है वह ना तो प्रथम भारत राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम था, बल्कि राष्ट्रीय भी नहीं था, बल्कि पहला भी नहीं था। ठीक है, चलिए, और यह भी कहा कि यह वार भी नहीं था। तीनों चीज कहा, न नेशनल था, न फर्स्ट था, न वार था। आरसी मजूमदार कहे बाबू। आगे लिखिएगा टी आर होल्म्स, इन्होंने कहा, अंग्रेज अधिकारी हैं, कि यार 1857 का जो रिवॉल्ट है वह सिविलाइजेशनल लोग और बैरबेरियन जो लोग हैं, खाना बदोश, अ, इंडियन लोगों को कहा, इन दोनों के बीच की लड़ाई है, कोई वॉर इंडिपेंडेंस ये सब नहीं है। ठीक है, और एल ई आर राइज, इसने कहा है war of fanatic religionist against Christian. क्या है? एल ई आर राइज, लिख लीजिएगा, राइटर का नाम है। इसने कहा कि यह जो लड़ाई है वह फैनेटिक रिलीजियनिस्ट, फैनेटिक रिलीजियनिस्ट मतलब जो धार्मिक अंधभक्त कहते हैं, धर्म के नाम पर जो अंधभक्त बन गए हैं, कट्टरपंथी जो हैं, उनकी लड़ाई है क्रिश्चियनों के खिलाफ। अब इससे रिलेटेड नेट के एग्जाम में तो सवाल पूछा ही जाता है, और भी एग्जाम्स में अब इससे रिलेटेड सवाल पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, बहुत ज़रूरी है यह चीज़ आपको जानना। और उसके अलावा जो है, और आप इसमें और किसका लिख सकते हैं, ज़रूरी है यार ये सारा लिखना आपको। मिटाऊं, आप लिखिए, मैं लिखवा देता हूँ। पहला, सॉरी पहला कह रहा हूँ, कितना लिखा हमने, नंबर तो नहीं दिया है लेकिन इसी में आगे लिखिएगा। रॉबर्ट्स, रॉबर्ट्स ने कहा 1857 का विद्रोह सिपाही विद्रोह मात्र था। लॉरेंस ने कहा कि ये गाय की चर्बी के वजह से उत्पन्न हुई सेना, सेना का उत्पाद था। और विलियम हॉवर्ड रसेल, रसेल ने कहा 1857 का विद्रोह स्वतंत्रता संघर्ष नहीं, एक धार्मिक युद्ध था।
मजुमदार ने कहा, जो हमने लिखा भी। जवाहरलाल नेहरू ने कहा, अठारह का विद्रोह सिपाही विद्रोह नहीं, अपितु स्वतंत्रता प्राप्ति के निमित्त भारतीय जनता का संगठित संग्राम था। यानी जवाहरलाल नेहरू भी जो है इसे स्वतंत्रता संग्राम से कनेक्ट करके इन्होंने देखा। उन्होंने कहा कि ये केवल सिपाही सिपाही विद्रोह केवल नहीं था। उसके बाद अठारह का विद्रोह स्वधर्म और राजस्व के लिए लड़ा गया राष्ट्रीय संघर्ष था, यह बी डी सावरकर ने कहा। यहाँ तक क्लियर है। सैयद अतहर अब्बास रिजवी ने कहा कि अठारह ईस्वी की क्रांति भारत की पवित्र भूमि से विदेशी शासन को उखाड़ फेंकने का प्रयास थी। और बिपिन चंद्रा को हमने कहा ही, उसको लिख लीजिए, अठारह का विद्रोह विदेशी शासन से राष्ट्र को मुक्त कराने का देशभक्तिपूर्ण प्रयास था। डिजरायली का आपने लिखा ही, संयोग से उपजा हुआ राष्ट्रीय विद्रोह। ब्रूस नॉर्टन का लिखिए, अठारह का विद्रोह सैनिक विद्रोह न होकर नागरिक विद्रोह, ऐसा ही मतलब सिमिलर स्टेटमेंट एक दो लोगों ने दिया है। एस एन सेन का लिखे ही आप लोग। तो यह इससे रिलेटेड ओपिनियंस थे, जहाँ से आपसे यदि सवाल पूछे जाएं तो आप सवाल को छोड़िएगा नहीं। मतलब इतने मेहनत से हम लोग पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, तो सवाल नहीं छूटना चाहिए। यदि सवाल छूटेगा तो फिर बहुत दुख होगा यार, बहुत दुख होगा। अब हम लोग अंतिम पड़ाव में हैं आज के लेक्चर के, जिसमें हम लोग बात करेंगे कि भाई ये असफल क्यों हुआ और इसका जो है इम्पैक्ट क्या पड़ा उसके बारे में। ठीक है, चलिए लिखिएगा, अठारह की क्रांति के असफलता के कारण। ज़्यादा कारण नहीं है लेकिन ठीक है, कारण समझ लीजिए, आपको कॉन्सेप्ट समझने में हेल्प करेगा, या फिर आप यदि डिस्क्रिप्टिव लिखना चाहें तब आपको लिखने में हेल्प करेगा। पहले नंबर पर लिखिएगा, निश्चित समय की प्रतीक्षा नहीं करना, देशी राजाओं का देशद्रोही रुख। अप्रोप्रिएट टाइम लिखिए।
सांप्रदायिकता का खेल, मतलब सांप्रदायिकता और पूरे देश, सब इजी इजी कारण है यार। Communalism, participation of the whole nation, lack of weapons, हथियार का अभाव। बस इतना यदि आप चार पांच कारण करते हैं तो काफ़ी है। देखिए एक कारण और इसमें से यदि देख लें तो ठीक है, उसको देखा जा सकता है। नंबर ऑफ आर्मीज और एक जो है सहायक तत्व का अभाव। एक्सप्लेन करके एक एक लाइन में मैं समझा देता हूँ, ज़्यादा इसमें समझना नहीं है आपको। देखिए fix time, sorry appropriate time का क्या मतलब है। जब 1857 के रिवॉल्ट की शुरुआत मंगल पांडे ने की तो मंगल पांडे के फांसी के बाद सैनिकों ने यह तय किया कि इसकी जो लड़ाई है, मुकम्मल लड़ाई जो हम लोग शुरू करेंगे, उसके लिए डेट रखा गया 31 मई 1857। लेकिन जैसे जैसे सेना बागी हो रही थी तो उनसे हथियार छीने जा रहे थे। तो जब हथियार छीने जाने लगे और हथियार छीने जाने का डर ही जो है इन लोगों को यह पुश किया कि यार जल्दी से जल्दी इकट्ठा होकर के लड़ाई कर लो। इसीलिए जो है जो टाइम फिक्स किया गया उस टाइम पे लड़ाई ही नहीं लड़ी गई। तो मैसेज का जो एक्सपेंशन हो सकता था पूरे इंडिया में, वह एक्सपेंशन ही नहीं हुआ, तो बहुत कम ही सेना इकट्ठा हो पाई। इस वजह से जो है इस विद्रोह की शुरुआत उचित समय पर नहीं हुआ, इसलिए यह असफल रहा। एक जिम्मेवार और महत्वपूर्ण कारक यह है उसकी असफलता के पीछे। यदि दूसरे नंबर पर बात करें तो आपको पता होगा कि झांसी की रानी को ग्वालियर से पकड़ा गया। अब ग्वालियर से क्यों पकड़ा गया भाई? ग्वालियर में तो सिंधिया हैं, देशी रियासत, राजा हैं, भारत के ही हैं, लेकिन उन्होंने अंग्रेजों के साथ मिलकर काम किया 1857 के रिवॉल्ट में। तो जब वह उनके साथ मिलकर काम कर रहे थे तो अंग्रेजों को यहाँ जो विद्रोह उत्पन्न हुआ उसको दबाने में सुविधा हुई।
होना तो चाहिए था यह कि उनको असुविधा उत्पन्न हो देशी रियासत की वजह से, लेकिन सुविधा उत्पन्न हुई। तो यहाँ पर कई ऐसे देशी राजा थे जो अंग्रेजों के समर्थन में थे, इसीलिए कहा गया कि देशी राजाओं का जो देशद्रोही रवैया है वह कहीं ना कहीं इस विद्रोह को असफल बनाने में सहायक सिद्ध हुआ। उसमें से ग्वालियर के एक सिंधिया भी हैं, हमने ऊपर में एग्जाम्पल के तौर पे देखा, और भी बहुत लोग हैं, आगे हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद है कम्युनलिज्म। कम्युनलिज्म में क्या किया गया कि यार देखो, गाय और सुअर की चर्बी वाला मामला को लाकर इसको हिंदू और मुसलमान तक सीमित कर दिया गया, है ना। और बाकी जो सिख रेजिमेंट थे या फिर मद्रास की जो सेना थी, गोरखों की जो सेना थी, ये सब कैसे खुद को कनेक्ट करते? आपने तो हिंदू मुसलमान को तो चलो कनेक्ट कर दिया सांप्रदायिकता के नाम पे कि यार चलो आ, गाय की चर्बी है तो तुम नाराज हो जाओ, सुअर की चर्बी है तो हम नाराज हो जाते हैं। लेकिन भारत तो सिर्फ हिंदुओं मुसलमानों से बना नहीं। तो सांप्रदायिकता के खेल में क्या हुआ कि यहाँ पर लोग घटते चले गए और इसका जो है मतलब जो विस्तार हो सकता था लोगों में रिलीजन के बेस पे, वह संख्या ही घट गई। और सांप्रदायिकता का खेल ऐसा खेला गया कि इसमें बहुत कम से कम लोग पार्टिसिपेट किए, तो असफल तो होना था ही। Participation of the whole nation, हमने मैप के माध्यम से आपको समझाया था। ये यहाँ पर मैंने इंडिया का मैप बनाया था। देखो इंडिया का मैप, मतलब मैप बनाने में यार मेरे से दरअसल बनता नहीं है, ठीक है, इसका मतलब यह नहीं कि देखो यदि ऐसे बात करें, ठीक, तो हमने बताया था यदि यहाँ से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कर दे तो यहाँ पर एक लाइन, यहाँ पे दो और यहाँ पे तीन, सतारा, यहाँ पर पूना वाला इलाका और यहाँ पर बैरकपुर। उसके अलावा जितने सेंटर्स हैं ऊपर हैं, तो पूरा का पूरा साउथ इंडिया तो इसमें पार्टिसिपेट किया ही नहीं था। तो जो बात हम लोग कर रहे थे अभी इतनी देर से, वह बात तो इसके असफलता के पीछे एक कारण बनकर कर आ ही गया कि पूरा इंडिया पार्टिसिपेट ही नहीं किया। तो आरसी मजूमदार का जो स्टेटमेंट है क्या वह सही है, या जो बी डी सावरकर कह रहे हैं क्या वह सही है? आप खुद से एक जिम्मेवार स्टूडेंट और एक एमए के स्टूडेंट होने के नाते आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको क्या लगता है। लैक ऑफ वेपन्स, अब देखो विद्रोह शुरू हुआ तो जो भी सेना थी उनको हथियार कहाँ से मिल रहे थे? अंग्रेजी सेना में भर्ती थी तो अंग्रेजी सेना ही ना हथियार देती, तो विद्रोह करने लगे तो उनसे हथियार तो छीना जाना ही था, स्वाभाविक सी बात है कि हथियार छीना जाएगा। तो हथियार छीना जाने लगा तो हथियार ही घट गया, हथियार नहीं रहेगा तो फिर आप कैसे लड़िएगा, खत्म मामला। उसके बाद नंबर ऑफ आर्मीज, तो लगभग इस समय अंग्रेजों के पास छियानवे हजार सेना थी।
और जो विद्रोही सेना थी उनकी संख्या इनके कंपैरिजन में बहुत कम थी, तो यह भी एक असफलता के पीछे कारण बना। उसके अलावा सहायक तत्व, सहायक तत्व का मतलब क्या कि अरे यार चलो तुम लड़ाई लड़ रहे हो तो हम तुम्हारे साथ नहीं लड़ेंगे, लेकिन कम से कम तुम्हारी हेल्प करेंगे। तो जो सहायक तत्व हो सकते हैं उनका भी अभाव था। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे यदि आप लड़ने के लिए जा रहे हैं तो दो तरीके का हेल्प हो सकता है, कोई आपका दोस्त आपके साथ लड़ने चला जाए, या दूसरा यह हो सकता है कि वो हथियार खरीदने के लिए आपको पैसा दे दे, या हथियार की व्यवस्था कर दे, या फिर गाड़ी की व्यवस्था कर दे, ट्रांसपोर्टेशन का, खाने का व्यवस्था कर दे। तो वो सारे हमारे सहायक तत्व हैं। तो 1857 के रिवॉल्ट में जो बागी सेना शामिल हुई उनके पास सहायक तत्वों का घोर अभाव था, तो यह भी असफलता के पीछे एक जिम्मेवार कारक बनकर उभरा। तो यह लगभग छः से सात कारण थे जिसके वजह से 1857 का रिवॉल्ट असफल रहा। आज के लेक्चर का लास्ट पड़ाव अब है, हम लोग बात करेंगे कि इसका क्या प्रभाव रहा। इसको अब आप हेडिंग दीजिए, इम्पैक्ट, इम्पैक्ट या रिजल्ट, इम्पैक्ट या result of the revolt of 1857। अब यार ऐसा ऐसा है ना, मतलब कि क्या बताऊं, मतलब इजी इजी है यार। आप इम्पैक्ट इतना देर में समझ गए होगे, कॉन्सेप्ट के साथ पढ़ रहे होगे तो मतलब समझ कर वीडियो को यदि आप बढ़ा बढ़ा कर पढ़ोगे तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी, फिर आप कनेक्ट नहीं कर पाओगे हमारे साथ। लिखिएगा इम्पैक्ट या फिर आ, क्या लिख बोल सकते हो आप बताओ। इम्पैक्ट लिख दो, रिजल्ट लिख दो, आउटकम भी लिख सकते हो। किसका? 1857 का। पहला तो यही होगा कि यार विक्टोरिया का यहाँ से शासन लागू होगा, इंग्लैंड का पार्लियामेंट यहाँ पे डायरेक्ट अब आ जाएगा हस्तक्षेप करने के लिए। यह कैसे? क्योंकि 1857 का जब रिवॉल्ट हुआ तो यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी जो है ब्रिटेन का रिप्रेजेंटेटिव बनकर यहाँ पर काम कर रही थी, EIC। लेकिन जब 1857 का रिवॉल्ट हुआ तो अंग्रेजी जो पार्लियामेंट थी, वहाँ के जो लोग थे अंग्रेज, जो ब्रिटेन की पार्लियामेंट थी, वो लोग घबरा गए कि भाई ये क्या है, अब ईस्ट इंडिया कंपनी से इंडिया संभलने वाला नहीं है। इसलिए अठारह का एक्ट लाया गया और इस एक्ट के तहत, मतलब ये अठारह के रिवॉल्ट का ही परिणाम है कि अठारह का एक्ट आया। यदि नहीं होता तो जैसे चल रहा था वैसे चलता। तो इस एक्ट के तहत क्या बात की गई कि यार अब यहाँ पर जो है भारत में एक वायसराय होगा, वायसराय नामक पोस्ट भी क्रिएट किया गया यदि मैं गलत नहीं हूँ तो। और फिर यहाँ पर क्वीन का रोल स्टार्ट हुआ, महारानी विक्टोरिया का। ऐसा ही कुछ लिखिएगा, एक दो पॉइंट। अठारह के रिवॉल्ट का पहला परिणाम यह था कि भारत शासन अधिनियम अठारह अंग्रेजी पार्लियामेंट के द्वारा पारित किया गया और इसके वजह से पहले जो व्यवस्था थी जिसमें एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल और the court of proprietors and the court of directors हुआ करता था, उन सभी का विघटन हो गया और इनकी जगह पर the secretary of state for India नामक पोस्ट लाया गया। The secretary of state for India, जिसको हिंदी में आप बोलते हैं भारत सचिव। इसलिए आप आप यहाँ से जब भी देखेंगे तो दो लोग एक साथ चलेंगे, भारत सचिव और वायसराय, क्योंकि इससे पहले जो गवर्नर जनरल वाला मामला था वो अठारह तक ही चल रहा है, उसको भी यहाँ पर खत्म। अब गवर्नर जनरल पोस्ट खत्म, अब क्या वायसराय और भारत सचिव, यह दो लोग मिलकर काम करेंगे। ठीक है, चलिए आगे लिखिएगा। और भारत का गवर्नर जनरल ब्रिटिश सरकार का प्रतिनिधि बन गया और उसे वायसराय कहा जाने लगा। यानी गवर्नर जनरल किसमें चेंज हो गया? वायसराय में। और court of directors, court of proprietors, ये सब तीनों मिलकर किसमें चेंज हो गए? भारत सचिव में। और ईस्ट इंडिया कंपनी वाला किसमें चेंज हो गया? ब्रिटेन की महारानी में। तो अब ये तीन जो हैं रिस्पॉन्सिबल हो गए भारत की प्रशासनिक, राजनीतिक और तमाम तरह की व्यवस्था को लेकर ये लोग रिस्पॉन्सिबल हो गए। तो सबसे जो इम्पोर्टेंट परिणाम हुआ अठारह के रिवॉल्ट का वह यही था। बाकी छिटपुट परिणाम है जो कि फालतू का है, जैसे कि शस्त्रास्त्र पर प्रबंध, यानी कि प्रतिबंध, कि भारत की सेना को शस्त्र रखने के लिए प्रतिबंध लगाया कि अब यहाँ पर आप हथियार वगैरह नहीं रख सकते हैं, इन सब चीज़ों पे कड़ा प्रतिबंध लगाया गया। एक और लिख सकते हैं जैसे पाश्चात्य सभ्यता के प्रभाव में वृद्धि, यानी वेस्टर्नाइजेशन का जो इम्पैक्ट है वो अठारह के रिवॉल्ट के बाद, सॉरी अठारह के रिवॉल्ट के परिणाम के तौर पे उभरा, क्योंकि 1813 का जो चार्टर एक्ट लाया गया था उसमें क्रिश्चियनिटी को यानी पादरी को यहाँ आने के लिए बोला गया और बोला गया कि अब आप मिशनरीज बना सकते हो। तो 1817 से लेकर के अठारह तो मतलब लगभग 40 साल जोड़ लीजिए, तो 40 साल से वो लोग तो लगातार काम कर रहे थे। ऐसा तो नहीं है कि अठारह का रिवोल्ट हुआ तब अचानक से वेस्टर्नाइजेशन बढ़ा, नहीं, 40 साल से लगातार काम कर रहे हैं पीछे से। तो अठारह के रिवॉल्ट के पीछे सॉरी परिणाम के तौर पे किसे भी देखा जाता है कि वेस्टर्नाइजेशन बढ़ा। ठीक है, चलो। और आ, सरकार की मतलब गवर्नमेंट के पॉलिसीज़ में चेंजेज हुए तो ये सब आ, क्या है, ये सब जानने की ज़रूरत नहीं है। बाकी जो है आ, बाकी और क्या परिणाम हो सकता है, कोई परिणाम नहीं हो सकता है। ठीक है, बस इतना ही रहने देते हैं, इसमें ज़्यादा परिणाम लिखने की ज़रूरत नहीं है, फालतू का एक ही पॉइंट को एक्सप्लेन किया है जैसे तैसे। तो मेरा ख्याल है कि अठारह के रिवॉल्ट से जुड़े हुए यदि किसी भी तरीके का कोई भी सवाल आपसे पूछा जाता है और यदि आपने हमारे इस दोनों लेक्चर को ध्यानपूर्वक देखा है, सुना है, समझा है, महसूस किया है, लिखा है, पढ़ा है और उस पर चिंतन और मनन किया है, तब आपसे एक भी सवाल शायद नहीं छूटे। मतलब एक भी हंड्रेड परसेंट की गारंटी तो नहीं, लेकिन अस्सी प्रतिशत सवालों को आप बिल्कुल मतलब बिल्कुल आराम से आप सॉल्व कर लोगे। बाकी बीस प्रतिशत सवाल को सॉल्व करने के लिए आप किताब पढ़िए। किताब के तौर पे आप बी एल ग्रोवर को पढ़ सकते हो, उसके अलावा आप स्पेक्ट्रम को भी पढ़ सकते हो, राम लखन शुक्ल को पढ़ सकते हो, सुमित सरकार को पढ़ सकते हो, शेखर बंदोपाध्याय को पढ़ सकते हो, अलका मेहता को पढ़ सकते हो, सोनाली बंसल को भी पढ़ सकते हो। बहुत सारी किताबें हैं, तो आप कोई एक या दो किताब उठाइए और उसको आप पढ़ते चलिए, आपको मज़ा आएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, इतनी देर से आप हमारे साथ जुड़े हुए थे। मिलते हैं अगले लेक्चर में। और हाँ, यदि आप चैनल पे पहली बार आए हो तो यार सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर करना। और यदि आप हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो देन आप गूगल प्ले स्टोर से आप KUSUM NET CLASSES को मतलब डाउनलोड कीजिए और उसके बाद आप उसका फ़ायदा उठाइए। बहुत कम फी में जो है पूरा UGC NET का सिलेबस पढ़ाया जा रहा है। शुक्रिया।